एक कहानी बताँगा और ग्यान की बाते हैं और एक दवा बताऊगा एक साइट ऐसी है की महाभारती कहानी है और हम सबने सुनी है यह कहानी कि उसमें काड़क्टर था उसका नाम था विदूर उसके बारे में यह खास्यफ थी कि एक तो बहुत इंटलिएंट था और दूसरी बात है कि वो तब तक कुछ नहीं बोलता था जब तक बहुत जरूरी नहीं हो तो एक बार की बात है कोरवों ने ये प्लान बनाया कि पांड़ों को जला के मारते हैं तो उन्होंने घर बनाया लाक का उसे लाक्षा ग्रह नाम करते हैं इसमी आहां जए मेट आखने जाएंटे हम काल का मिलो एता है अउरों में नयुक्त गोर्ण में भी हरों किस बिना सील को तोड़े विंवल्लम कोर ने सकते जिक को यांद वर किया तो दौरान बातों में इधर जिक गप बातों के भी दूर बहँ जा जाया पी दढ Caribbean जाते हैं और इस बात पर किसी ने ध्यान नहीं दिया और फिर जब कौरव चले गए पांड़ों ने प्लान किया कि अब हमें यही रहना है आज राथ तो पांड़ों के मन में एक बात आई कि विदुर जो कभी भी बिना मतलब कि कोई बात नहीं बोलता उसने आउट अफ कंट हैंगे, तो उन लोगों ने उसी दिन सुरंग बना ली और फिर आगे कहानी में पता है कि किस तरह से रात में कौरवो ने आग लगाई और पांड़ों सुरंग से बचके भाग गए और फिर कोई दे बात भी जाएब के कहानी थी और इस कहानीमें एक चीज है जिसका ना है यह लाख बनती है पार्च ट्रीज से और यह ट्रीज होते हैं पहाड़ी लाखों में अब जहां कोरव पांडव रहते थे इंद्रप्रस्त यानि कि आज का दिल्ली उसके बहुत पास ही है पहाड़ तो लाख भी बहुत अवलेबिल था और यह अवलेबिल होता है उन दुकान जो मदमक्की का छाह्त नाना ऊता है उसमें शहद होता और जो छाहत जिस मैटिर्यल कमना होता है वो वैक्स होता है तो वह वैक्स भी उन दुकानों मिलता हैurar जहां पर जड़ीबु, बुर्णी दवगाई लिए उस वैक्स को रोज रात में हथेरी तल्वे में लगाईए रात भर लगा रहे हैं जो बारा गंटे तो आपके हाथ और तल्वे जो फटते हैं जो क्रैक्स होते हैं वो पूरी तरह से गायब हो जाएंगे और स्किन एकदम सॉफ पिड़ेगी और फिर भी नहीं होई तो हो सकता कॉंटेक्ट डंटेटिस तो बहुत सारी महिलाओं को जो सिंदू लगाती है खुब भर भर के लगाती है उनको यहां इचिंग होना शुरू होती है फिर मांग के पास से बाल धीधरे कम होना शुरू जाती है एक तो बाल जड़ते हैं दूसरा अंदर इचिंग होती है और कभी गभी तो स्किन बहुत ज्यादा रेड जाती है और डार्क हो जाती है तो अगर आपको जड़ासा भी इस तरह की ऐलर्जी की प्रॉलम हो तब तो आपको बिल्कुल ही लगाना चाहिए इसकी जोगे दूसरे रेड आल्टरनेटिव साप लगा सकते हैं या आपने स्किन के डॉक्टर से पूछ सकते हैं और अगर आपको एलर्जी नहीं हो इचिंग नहीं होती हो कुछ नहीं होता हो तब भी आपको बहुत कम मात्रा में इसे यूज करना चाहिए क्योंकि लॉंग टम में जो हलका इंफ्लेमेशन होता आपको पताने चलेगा लेकिन वहां से आप तर आपको अारा कि लॉच्ट से लिए नहीं होता है इंप्लेमेशन होता है ताहिए कि झाहिए नहीं होता है झाल का ज़ता है तो अटको प्राव से घटने जब टाइना ऑंगर खशावा है लगको येंदित टन्यूजिघक तर्म के लंगर आपको वांज बहें होता हुआ